नमस्कार साथियों, मैं हूं अविनाश शर्मा, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Positive Builders में। आज इस वीडियो में आपको MAIN DOOR के बारे में बताया जाएगा। MAIN DOOR की फ्रेम को बनवाते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है और महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी जाएगी, टेक्निकल टर्म्स के बारे में आपको बताया जाएगा। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर आप भी घर बनाना चाहते हैं, उसमें MAIN DOOR की फ्रेम जो होगी उसका साइज़ क्या रहेगा, स्टैंडर्ड साइज़ या फिर आपको जानकारी चाहिए, तो इस वीडियो को अंत तक आपको देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो साथियों, इस वीडियो की शुरुआत हम करेंगे हाइट और विड्थ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर हाइट के बारे में जानना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, जो हाइट रहेगी आपकी MAIN DOOR फ्रेम की वो रहेगी आठ फीट, लेकिन आपको उसमें ध्यान देना है कि जो हाइट है वो आपकी फ्लोर लेवल से लेके आपकी जो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल पोस्ट है उसके अंदर तक की हाइट जो है, क्लियर हाइट। कुछ लोग जो है वो इस हाइट को टॉप लेवल तक मापते हैं, जो कि बहुत गलत है। उस तरह से आपको अगर डोर फ्रेम बनाते हैं तो वो स्टैंडर्ड साइज़ की डोर फ्रेम नहीं बनेगी। आपको लकड़ी के अंदर तक की हाइट और फ्लोर लेवल तक की हाइट को मापना है और उसे जो है वो आठ फीट रखना है। और विड्थ की बात करें तो उसी तरह से क्लियर विड्थ जो है वो लकड़ी के अंदर और दूसरी तरफ के लकड़ी के अंदर तक का जो स्पेस है, जो विड्थ है, वो आपकी चार फीट होनी चाहिए। तो साथियों, अगर हम बात करें कि आपको स्टॉपर, जो आपका डोर स्टॉपर है उसके लिए ग्रूव्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी डोर फ्रेम में। अगर आप अपने डोर फ्रेम की थिकनेस जो है लकड़ी की वो तीन इंच रखेंगे और उसी में जो है वो आप ग्रूव्स प्रोवाइड करना चाहते हैं, तो उससे क्या होगा कि आपकी लकड़ी की थिकनेस जो है वो और ज़्यादा कम हो जाएगी और आपकी डोर फ्रेम की स्ट्रेंथ जो है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। तो आप अगर ग्रूव्स प्रोवाइड करना चाहते हैं तो आप जो है वो बाद में वुडन बैटन का यूज़ करके नेल की मदद से भी ग्रूव्स प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आप उसी डोर फ्रेम की लकड़ी में ग्रूव्स प्रोवाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है वो आपको लकड़ी की थिकनेस को तीन इंच से बढ़ाकर चार इंच तक रखना होगा। तो इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है जब भी आप डोर फ्रेम बनाएं। इसी के साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लकड़ी का हिस्सा जो है वो आगे की ओर एक्सटेंड किया जाता है, वो ब्रिक मशीनरी वॉल में हम इसे फिक्स कर देते हैं ताकि आपकी डोर फ्रेम जो है वो स्टेबल रहे। और एक चीज़ और आपको हमेशा ध्यान रखनी है, जब भी आप जो है वो डोर फ्रेम को फिक्स करते हैं तो आपको उसके, उसका ट्राई स्क्वायर की मदद से गुनिया को ज़रूर चेक करना है कि आपका जो डोर फ्रेम का साइज़ है उसमें किसी भी तरह का कोई एरर तो नहीं है। और वो ट्राई स्क्वायर की मदद से आप उसका गुनिया चेक कर सकते हैं कि आपकी जो चौखट है, आपका जो डोर फ्रेम है वो गुनिया में है या फिर नहीं, उसमें किसी भी तरह का कोई भी एरर तो नहीं है। इसी के साथ जो है वो आप साहुल की मदद से वर्टिकलिटी को चेक कर सकते हैं, अगर आपकी डोर फ्रेम सीधी है या फिर नहीं तो उसे आप जो है वो साहुल की मदद से चेक कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों का आपको हमेशा ध्यान रखना है। और अगर बात की जाए इन साइड वाली विंडो की, जो यहाँ पर इसके साथ जो है वो MAIN DOOR की फ्रेम के साथ अटैच की गई हैं, तो नीचे से आप डिस्टेंस प्रोवाइड भी कर सकते हैं ताकि आपकी डोर फ्रेम जो है वो देखने में अच्छी लगे। तो ये जो स्टैंडर्ड साइज़ है आपकी डोर फ्रेम का, वो है आठ बाय चार फीट की, जो आपको हमेशा जो सेंटर का जो एरिया है जिसमें डोर लगाया जाएगा उसमें आप डबल पैनल डोर भी लगा सकते हैं, सिंगल पैनल डोर भी लगा सकते हैं। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप जो है वो इसकी हाइट और विड्थ में आ, किसी भी तरह का कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, उसको कम ना करें, आ, नहीं तो जो फर्नीचर होता है घर का, बड़ा फर्नीचर जो होता है उसे बाहर ले आना और अंदर ले जाना जो है वो मुश्किल हो सकता है। तो स्टैंडर्ड साइज़ के जो डोर फ्रेम है वो बहुत सारी चीज़ों को सोच समझ कर ही रखे गए हैं और ये जो जानकारी है इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अनुसार है, मेरा बनाया हुआ कुछ भी नहीं है। किसी भी तरह की और जानकारी के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें अगर आप चाहते हैं कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाई जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल Positive Builder को सब्सक्राइब कर दीजिए और जाते जाते जो है वो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको समय पर मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो।